हेलो दोस्तों, मैं मनीष पांडे, मैं अपने चैनल Pandey 2.0 में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा Windows 10 का जो रिसेंट अपडेट आया है Windows 10 version 20H2। मैं आपको बताऊंगा ये 20H2 क्या है और कैसे आपको इंस्टॉल करना है और कितना टाइम लगता है और क्या आपको मिलेगा। तो पहले मैं आपको बता दूं कि रिसेंटली Windows 10 का एक अपडेट आया है जिसका वर्जन है 20H2। ये आप देख सकते हैं स्टार्ट मेनू के जितनी भी विंडोज़ जो आइकॉन्स है वो चेंज हो चुका है। अगर आप स्टार्ट मेनू पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं जितनी भी एप्लीकेशन, जितनी भी एप्लीकेशन जो आइकन्स है वो सभी चेंज हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं जितनी भी फोल्डर्स है, यहाँ पे देख सकते हैं पहले जो Windows 10 था, जो इस अपडेट से पहले जो Windows 10 था उसका थोड़ा सा अलग लुक था, उसका आइकन भी अलग था। लेकिन जैसे ही मैंने आज इसको इंस्टॉल किया, इस विंडोज़ वर्जन को अपडेट किया मैंने, वैसे ही मेरा सडनली पूरा विंडोज़ का लुक ही चेंज हो गया। अगर आप इसको इंस्टॉल करोगे ज़बरदस्त लुक आएगा। मैं आपको बता देता हूँ कैसे आप इसको, इस अपडेट्स को इंस्टॉल कर, कर सकते हैं अपने Windows 10 में, कैसे आप अपने Windows 10 को अपडेट कर सकते हैं 20H2 से। आपको जाना पड़ेगा यहाँ स्टार्ट मेनू पे and then click on settings. Settings पे जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे आपका ये कंप्लीट सेटिंग्स है। अभी रिसेंटली एक और ऑप्शन यहाँ पे ऐड हो चुका है जो कि वेब ब्राउजिंग के लिए है, जो कि आपका यहाँ क्लिक करते ही आपका ब्राउजर ओपन हो जाएगा। आपको क्लिक करना है Windows Update पे। अगर आपको यहाँ नहीं मिल रहा है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है अपडेट एंड सिक्योरिटी। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे यहाँ पे दिख रहा है congratulations you have just installed the new feature update. So आपने अगर इंस्टॉल नहीं किया है तो आपको इंस्टॉल कर लेना है, लेकिन आपने इंस्टॉल नहीं किया है तो आपको क्या करना है, आपको जस्ट क्लिक करना है check for updates. Check for updates जैसे ही करोगे जो भी आपके रिसेंट अपडेट्स होगी वो अपडेट्स यहाँ पे आ जाएगा। अभी आपको कुछ टाइम लगेगा यहाँ पे इस अपडेट्स को शो होने में, लेकिन उसके पहले आपको ध्यान रखना है कि आपका लैपटॉप पूरी तरह से वाईफाई डेटा के साथ में कनेक्टेड होना चाहिए, क्योंकि अगर आप एक जीबी या दो जीबी मोबाइल डेटा से अगर आप कनेक्ट करके अपडेट करने जाओगे वो नहीं हो पाएगा, क्योंकि मुझे लग रहा है कि इसमें दो जीबी से ज़्यादा लग सकता है। इसलिए आप बेटर होगा वाईफाई से कनेक्ट करें या आपका कोई फ्रेंड है उसके यहाँ जाके आप कर सकते हैं। यहाँ पे अभी मैं चेक कर रहा हूँ तो मुझे कोई अपडेट नहीं मिल रहा है क्योंकि मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है। तो जैसे आप यहाँ पे चेक करोगे आपको 20H2 का वर्जन आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने जो इंस्टॉल किया था ये है Windows 10 version 20H2। ये मैंने आज 22 अप्रैल आज मैंने इसको इंस्टॉल किया है और आप मानोगे नहीं, इसको इंस्टॉल करने में मुझे पाँच घंटा लग गया है, क्योंकि दो से ढाई घंटा इसको अपडेट करने में लगा है, इस अपडेट्स को डाउनलोड एंड इंस्टॉल करने में लगा है। एंड then इस कंप्लीट अपडेट को अप्लाई हो, होने में, इट मीन्स हमारे सिस्टम में इंस्टॉल होने में दो घंटा लगा है। आपको ध्यान रखना है कि आपका लैपटॉप पावर केबल से कनेक्टेड होना चाहिए, मतलब आपका ये नहीं कि बैटरी डाउन हो गया, बैटरी डाउन नहीं होनी चाहिए। एंड then आप इसको पाँच घंटा के लिए छोड़ देना है आपको, ताकि ये कम्प्लीटली डाउनलोड कर ले, इंस्टॉल कर दे। एंड then आपको रीस्टार्ट कर देना है अपने सिस्टम को। जैसे आप इसको रीस्टार्ट करोगे ये Windows 10 version 20H2 installed हो जाएगा। उसके बाद जैसे आप इसको इंस्टॉल करोगे फिर आपको लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के बाद अपने Windows 10 कंप्यूटर में आप देखोगे बहुत सारी चेंजेस आपके कंप्यूटर में दिखेगा। जैसे मैंने फ़िलहाल ये यहाँ पे देखा है, आप इसे क्लिक करके देख सकते हो कितना ज़बरदस्त इसमें चेंजेस हो गया है, लुक चेंज हो गया है। नाउ और भी बहुत सारी चेंजेस इसमें हुआ है, मैंने ज़्यादा इसको ध्यान नहीं दिया है। आप इसको वन बाय वन ओपन करके इसको देख सकते हैं कि क्या-क्या चीज़ें इस अपडेट्स में, इस वर्जन में आपको मिला है। दूसरा एक और चीज़ मैंने फेस किया है कि मेरा जो कंप्यूटर है पहले थोड़ा सा स्लो चलता था, लेकिन अब ये इतना स्टेबल हो गया है इस ऑपरेटिंग सिस्टम में, इस अपडेट के साथ में स्टेबिलिटी भी आया है। आपको चलाने में इतना स्मूथली आपको यहाँ पे फील होगा, ज़बरदस्त चलता है। इन सभी फोल्डर्स में थोड़ा सा लुक चेंज हुआ है, अदरवाइज इसमें आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा यहाँ पे। और यहाँ से आपको, यहाँ से जाके आपको देख लेना है कि what's new in this update, और यहाँ से आप गो थ्रू कर सकते हैं कि क्या-क्या चीज़ें इसमें आपको मिला है और क्या-क्या आप कर सकते हैं यहाँ पे। मुझे तो अच्छा लग रहा है, I am enjoying this operating system. आशा करता हूँ आपको भी अच्छा लगा होगा, तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपको अच्छा लगा होगा। धन्यवाद दोस्तों।